मसूरी नगरपालिका में एक बार फिर सभासदों के बीच विवाद गहरा गया है। इकोटैक्स, रोपवे और मसूरी झील के टेंडर को लेकर सभासदों में आपसी विवाद पैदा हो गया है। दरअसल नगरपालिका अध्यक्ष के नेतृत्व में एक बैठक का आयोजन हुआ था। इस बैठक में इकोटैक्स, रोपवे और मसूरी झील के आगामी टेंडरों पर चर्चा होनी थी, लेकिन ये बैठक काफी हंगामेदार रही। बैठक में शामिल तीन सभासदों ने इकोटैक्स को लेकर आपत्ति जाहिर की, तो वहीं दस सभासदों ने इसका समर्थन किया। आपत्ति जाहिर करने वालों में प्रताप पवार, दर्शन रावत और नंदलाल सोनकर शामिल हैं। उनका आरोप है कि नियम के खिलाफ जाकर टेंडर की तारीख बढ़ाई गई है। विरोध करने पर सभासदों का आरोप है कि कुछ खास लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए नियम तोड़ा जा रहा है।
जब ये 2018-19 का इनका टेंडर हुआ था, इसका जो इसको उप फर्म इसको चला रही है, तो उसमें साफ साफ लिखा है एग्रीमेंट में कि इसको समय वृद्धि नहीं की जा सकती है। तो इसी में हमने अपनी आपत्ति दर्ज करवाई है कि ये समय वृद्धि नहीं की जा सकती, एक दिन के लिए नहीं की जा सकती, एक महीने के लिए नहीं, एक साल के लिए नहीं की जा सकती। लेकिन नियमों को ताक पर रखकर दस सभासदों का पत्र लिया गया और उसमें जो है समय वृद्धि एक महीने के लिए कर दी गई है। तो कहीं ना कहीं उस ठेकेदार को लाभ पहुंचाया गया।
विरोध करने वाले सभासदों ने बताया कि पहले से ही जिसके पास इको टैक्स बैरियर चलाने का लाइसेंस था, फिर से उन्हीं को इको टैक्स बैरियर का लाइसेंस दे दिया गया। उन्होंने इसे नियमों के खिलाफ बताया है। इसके साथ ही विरोध कर रहे सभासदों ने नगरपालिका को चेतावनी दी है कि अगर उनकी आपत्ति पर जल्द कार्रवाई नहीं हुई तो वो हर मंच पर विरोध करेंगे। अब देखना यह है कि नगरपालिका इस पर क्या कदम उठाती है। पंजाब केसरी टीवी के लिए मसूरी से आशीष भट्ट की रिपोर्ट।